अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे आप लोगों के ट्वेल्थ क्लास के कहकशां बुक का चैप्टर नंबर 31, जिसका नाम है shikastezindakakhwab। और ये जो चैप्टर है ये एक नज़्म है, यानी कि पोएम है, हिंदी में बोलते हैं कविता। और ये चीज़ आप लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है, इतना तो आप लोगों को भी मालूम होगा, ठीक है। तो इस चैप्टर के राइटर के बारे में जान लीजिए। इस चैप्टर के राइटर यानी कि मुसन्निफ़ है joshmalihabadi। मुसन्निफ़ का क्या नाम है? joshmalihabadi। तो सबसे पहले joshmalihabadi के बारे में हम लोग समझ लेते हैं, इनके बारे में जान लेते हैं, पहले इनको निपटा लेते हैं, फिर मैं इस नज़्म का खुलासा करूंगी और पूरी एनर्जी के साथ, पूरी ताकत के साथ इस नज़्म को हम लोग पढ़ेंगे, खुलासा करेंगे और बहुत जल्द इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर के साथ इस चैप्टर को हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले joshmalihabadi के बारे में समझिए। देखिए, इनका असल नाम यानी कि रियल नेम है शब्बीर हसन खान। इनका असल नाम क्या है? रियल नेम शब्बीर हसन खान। भले ही ये joshmalihabadi के नाम से मशहूर हो गए। और joshmalihabadi के नाम से क्यों मशहूर हो गए? क्योंकि ये मलिहाबाद में पैदा हुए थे 1896 को, लखनऊ के मलिहाबाद, ठीक है। और मलिहाबाद में भी कौन सा कस्बा में, कौन सा गांव में? तो कंवलहार गांव में, ठीक है। और इनका तखल्लुस था जोश, ठीक है, यानी कि अपने शेर व शायरी में ये जो नाम इस्तेमाल करते थे वो क्या था? जोश। और ये मलिहाबाद में पैदा हुए थे, इसीलिए joshmalihabadi के नाम से ये फेमस हो गए, मशहूर हो गए। भले इनका असल नाम था शब्बीर हसन खान। आगे देखिए, इनके वालिद यानी कि इनके पिता का नाम है बशीर अहमद खान। इनके अब्बू का क्या नाम है? बशीर अहमद खान। और इनके दादा का नाम है मोहम्मद अहमद खान। और इनके परदादा का नाम है फ़कीर मोहम्मद खान, ठीक है। और इनके बाप, दादा, परदादा ये जितने भी थे ये सभी लोग शायर थे, ठीक है। और इसीलिए joshmalihabadi भी ना, ये भी शायर ही बन गए। और देखिए आगे, घर पर ही उर्दू, फ़ारसी और अरबी की इब्तदाई तालीम लिए, ठीक है। joshmalihabadi जो है वो घर पर ही उर्दू, फ़ारसी, अरबी की किताबें पढ़ा करते थे और शुरुआती शिक्षा जो है वो घर पर ही लिए थे, ठीक है। आगे देखिए, 1914 में अशरफ जहां बेगम से शादी हुई joshmalihabadi की, ठीक है। कब? 1914, याद रखिएगा। इनकी कुछ किताबों का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, जैसे कि रूह अदब, नक्श व निगार व शोला शबनम, जुनून व हिकमत, जुनून व हिकमत, हर्फ व हिकायत, आयात व नगमात वगैरह वगैरह बहुत सारी किताबें जो है joshmalihabadi ने लिखे हैं। यहाँ पर कुछ ही का नाम मैं दे दी हूँ। अब देखिए, इनका इंतकाल हो गया है 22 फरवरी 1982 को। 22 फरवरी 1982 को joshmalihabadi इस दुनिया से रुखसत हो गए। तो ये हो गया joshmalihabadi के बारे में कुछ डिटेल्स जो आप लोगों को याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है और इसीलिए आप लोगों को ना चाहते हुए भी इनके बारे में, joshmalihabadi के बारे में आप लोगों को याद रखना ही पड़ेगा, ठीक है। तो अब चलिए इस shikastezindakakhwab नाम के इस कविता का मैं खुलासा कर देती हूँ। देखिए, मैं आप लोगों का बुक ले लेती हूँ और निकाल भी ली हूँ, shikastezindakakhwab। देखिए, सबसे पहले इसका मतलब समझिए। shikastezindakakhwab का मतलब क्या होता है?
शिकस्त मतलब होता है हार, ज़िंदा मतलब कैद खाना, जेल, और ख्वाब मतलब सपना, ड्रीम, यानी कि वैसा सपना, वैसा ख्वाब जिसमें कैद खाने की हार हो रही हो, यानी कि कैद खाने को तोड़कर कैदी बाहर निकल गए हो, आज़ाद हो गए हो। ठीक है, तो ये जो नज़्म है, ये जो कविता है, ये josh malihabadi तब लिखे थे जब हमारे हिंदुस्तान को आज़ादी मिलने वाली थी, हमारा हिंदुस्तान आज़ाद होने के कगार पर था, जब हमारे हिंदुस्तान के लोगों के दिल में, हमारे हिंदुस्तानियों के दिल में एक जोश था, एक जुनून था, वो ठान लिए थे कि किसी भी तरह हिंदुस्तान को आज़ाद कर ही देना है, इन अंग्रेज़ अंग्रेज़ों के चंगुल से बचा लेना है हिंदुस्तान को। तो तभी उसी वक्त जो है josh malihabadi इस नज़्म को लिखे थे, ये देखकर कि अंग्रेज जो है वो हमारे हिंदुस्तान के लोगों को कैदी बना दिए थे उस वक्त। ठीक है, हमारे हिंदुस्तानियों को कैदी बनाकर रखे थे उस कैद खाने में। तो वही उस कैद खाने के बारे में बात की इस नज़्म में josh malihabadi कि उस कैद खाने में जो हमारे हिंदुस्तान के लोग कैदी बने हुए हैं, अब वो जो कैद खाना है अब वो टूट जाएगा, अब वो कैद खाना जो है अब वो हार जाएगा और हमारे हिंदुस्तान के लोग अब आज़ाद हो जाएंगे। ठीक है, तो उस कैद खाने के बारे में इस नज़्म में josh malihabadi बात किए हैं। ठीक है, तो चलिए मैं आप लोगों को पढ़ कर बताती हूँ और हर एक एक बंद का मैं खुलासा करती हूँ। देखिए, लिखे हैं शुरू में josh malihabadi कि क्या हिंद का जिंदा काँप रहा है, गुज रही है तकबीरें, उकताए हैं शायद कुछ कैदी और तोड़ रहे हैं जंजीरें। बोल रहे हैं कि जिस जो अंग्रेज़ जो है वो हिंदुस्तान के लोगों को, हिंदुस्तानियों को जो कैद खाने में कैदी बना कर रखे हैं, अब वो हिंदुस्तान के लोग जो है उस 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 कैद खाने को तोड़ रहे हैं। अब वो कैद खाना क्या हो रहा है, कांप रहा है, वो जेल कांप रहा है और वो जो आज़ादी का नारा है वो गूंज रहा है सभी के कानों में, सभी के कानों में वो तकबीरें, वो नारा गूंज रहा है। ठीक है, अब जितने भी हिंदुस्तान के लोग कैदी बने हुए थे अंग्रेज़ के, अब वो सब सभी लोग उकता गए हैं। ठीक है, और वो सभी लोग ठान लिए कि किसी भी तरह जो है वो देश को आज़ाद कर देना है, हिंदुस्तान को आज़ाद करने कर देना है, और इसीलिए वो क्या कर रहे हैं, कैद खाने को तोड़ रहे हैं, अपने जंजीरों को तोड़ रहे हैं। देखिए आगे लिखे हैं, दीवारों के नीचे आ आकर क्यों जमा हु, हुए हैं जिंदानी, सीनों में तलातुम बिजली का, आंखों में झलकती शमशीरें। बोल रहे हैं ये जितने भी हिंदुस्तान के लोग अंग्रेज़ों के कैदी बने हुए हैं वो अब दीवारों के नीचे, उस कैद खाने का जो ऊपर का दीवार है ना, तो सभी लोग जो है, जितने भी हिंदुस्तान के लोग कैदी बने हुए, सभी लोग एक जगह आकर इकट्ठा हो रहे हैं, आकर जमा हो रहे हैं। और जिंदानी का मतलब होता है कैदी, जो जेल में कैद होते हैं। ठीक है, तो जितने भी हिंदुस्तान के लोग कैद कैद खाने में है, कैदी बने हुए हैं, वो आकर एक जगह जमा हो रहे हैं और उनके सीनों में क्या है, एक तरह से बिजली का जोश है कि किसी भी तरह हिंदुस्तान को आज़ाद कर देना है, अब हम इस कैद खाने में यूं बैठे नहीं रहेंगे। ठीक है, आंखों में शमशीरें झलक रही हैं, यानी कि आंखों में तलवारें झलक रही हैं। ठीक है, आगे देखिए, भूखों की नज़र में बिजली है, तोपों के दहाने ठंडे हैं, तकदीर के लब को जुम्बिश है, दम तोड़ रही है तदबीरें। देखिए इसमें बोला जा रहा है कि जितने भी भूखे हैं, गरीब लोग हैं, अब उनके अंदर भी बिजली आ गई है, उनके अंदर भी वो जोश है, वो जुनून है, ठीक है। अब वो भी नहीं डर रहे हैं उन अंग्रेज़ों से, क्योंकि वो जानते हैं कि जितना ही मैं डरूंगा उतना ही अंग्रेज़ लोग मुझे डराएंगे, ठीक है। अब मुझे हिंदुस्तान को आज़ाद करने के लिए चाहे तोप के सामने भी अंग्रेज़ लोग खड़ा कर दे, मैं सीना तान कर खड़ा रहूँगा, खुशी खुशी मैं तोप के सामने खड़ा हो जाऊँगा, ठीक है। और शायद यही वजह है कि अंग्रेज़ लोग पीछे हट रहे हैं और अंग्रेज़ का वो जो है तोप वो ठंडा पड़ जा रहा है, ठीक है, क्योंकि अब जितने भी गरीब लोग हैं और जितने भी हिंदुस्तानी के लोग हैं वो जो है अब नहीं डर रहे हैं अंग्रेज़ से, और यही वजह है कि अंग्रेज़ अब पीछे हट रहे हैं, ठीक है। तकदीर के लब को जुम्बिश है, यानी कि जो तकदीर का होंठ है वो भी लड़खड़ा रहा है खुशी के वजह से कि अब हिंदुस्तान आज़ाद होने के कगार पर है, ठीक है। और दम तोड़ रही है तदबीरें। तदबीर का मतलब होता है कोशिश, ठीक है। तो अंग्रेज़ जितनी भी कोशिश कर रहे हैं, जितनी भी चालें चल रहे हैं, वो सारा का सारा चाल नाकाम हो जा रहा है, उनकी सारी कोशिश जो है वो दम तोड़ दे रही है, बेकार हो जा रहा है, ठीक है। आगे देखिए क्या लिखे हैं कि आंखों में गदा की सुर्खी है, बेनूर है चेहरा सुल्तां का, तखरीब ने परचम खोला है, सजदे में पड़ी है तामीरें। इसमें बोला जा रहा है कि जितने भी हिंदुस्तान के लोग हैं उनकी आंखों में सुर्खी है। अब उस वक्त का जो सुल्तान है, उस वक्त का जो बादशाह है, उसका चेहरा बेनूर हो चुका है। जब हमारा हिंदुस्तान गुलाम था उस वक्त का बादशाह कौन था? हिंदुस्तान का अंग्रेज़ लोग थे। तो अंग्रेज़ का जो वो बादशाह है, अब उसके चेहरे, उसका जो चेहरा है वो बेनूर हो चुका है, उसके चेहरे पर एक तरह से घबराहट दिखाई दे रही है, और वो घबराहट ये है कि बहुत जल्द हिंदुस्तान आज़ाद होने वाला है, अब हिंदुस्तान के लोग जो है हिंदुस्तान को आज़ाद करा देंगे, अब मुझे हिंदुस्तान को छोड़कर भागना पड़ेगा। ये घबराहट उस अंग्रेज़ के सुल्तान पर दिख जा, चेहरे पर दिख जा रही है, ठीक है। हिंदुस्तान के लोग जो है उनके गुस्से का परचम खुल चुका है, ठीक है। अब जो अंग्रेज़ है उन हिंदुस्तानियों के सामने घुटने टेक रहे हैं, ठीक है। और आगे देखिए लिखे हैं, क्या उनको खबर थी ज़ेर व ज़बर रखते थे जो रूह मिल्लत को, उबलेंगे ज़मीं से मारेसिया, बरसेंगी फलक से शमशीरें। इसमें बोला जा रहा है कि क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी जब वो ज़ेर व ज़बर कर दिए थे रूह मिल्लत को, यानी कि वो रूह के कौम को ज़ेर व ज़बर कर दिए थे, यानी कि इन हिंदुस्तान के लोगों को वो उलाट पलाट कर रख करके रख दिए थे, ज़ेर व ज़बर करके रख दिए थे, इन हिंदुस्तान के लोगों पर जुल्म किए थे। क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि यही हिंदुस्तान के लोग जो है ज़मीन से ज़मीन से काला सांप बनकर उबलेंगे और आसमान से शमशीरें यानी कि तलवारें बनकर बरसेंगे? क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी? देखिए आगे भी लिखा गया है, क्या उन क्या उनको खबर थी सीनों से जो खून चुराया करते थे, एक रोज़ उसी बेरंगी से झलकेंगी हज़ारों तस्वीरें। इसमें भी वही बोला जा रहा है कि क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी जब वो हिंदुस्तान के लोगों का, लोगों के सीनों से खून चुरा लिया करते थे, यानी कि हिंदुस्तान के लोगों का खून चूसा करते थे, क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि यही हिंदुस्तान के लोग जो है अपने मुल्क को आज़ाद करने के लिए जो है इतना कुछ कर जाएंगे? क्या उनको खबर थी कि यही हिंदुस्तान के लोग, यही हिंदुस्तान के जो लोग हैं उनके सीनों में ये हज़ारों तस्वीरें दिखाई देंगी, ये हिंदुस्तान के लोग जो है अपने मुल्क को आज़ाद करने के लिए इतना कुछ कर जाएंगे। ठीक है, आगे ये लिखा गया है कि क्या उनको खबर थी होठों पर जो कुफ्ल चढ़ाया करते थे एक रोज़ उसी खामोशी से टपकेगी दहकती तकरीरें। इसमें भी बोला जा रहा है कि क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी जब वो हिंदुस्तान के लोगों पर इतना जुल्म करते थे, उनके होठों पर, हिंदुस्तान के लोगों के होठों पर वो एक तरह से ताला लगा दिया करते थे और हिंदुस्तान के लोग जो है इतना मतलब बेसहारा हो गए थे कि वो अंग्रेज़ों से कुछ कह भी नहीं पाते थे। उन मतलब जो अंग्रेज़ जो है हिंदुस्तान के लोगों पर एक तरह से ताला लगा दिए थे, क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी कि एक दिन ऐसा भी आएगा कि वो जो खामोशी जो है वो गरम गरम तकरीरें बनकर उबलेंगी। ठीक है, यानी कि वो वही हिंदुस्तान के लोग जो है जो खामोश हुआ करते थे अब वही जो है इतनी मतलब शोले की तरह बातें करेंगे, क्या उन अंग्रेज़ों को खबर थी? और ये लास्ट लाइन है, संभलो के वह ज़िंदा गूंज उठा, झपटों के वह कैदी छूट गया, उठो के वह बैठे दी, बैठी दीवारें, दौड़ो के वह टूटी जंजीरें। इसमें बोला जा रहा है, ये लास्ट लाइन है, इसमें बोला जा रहा है कि ऐ अंग्रेज़ों संभलो कि वह ज़िंदा गूंज उठा है, ऐ अंग्रेज़ों संभलो कि वो जो कैद खाना है, वो जो जेल है वो गूंज उठा है। ठीक है, झपटो दौड़ो कि वह जो कैदी है, जो जिसको तुमने हिंदुस्तान के लोगों को जो तुम कैदी बनाकर रखे थे उस कैद खाने में, वो हिंदुस्तान के लोग अब छूट गए हैं। उठो कि वह बैठी दीवारें, यानी कि वो जो दीवारें हैं वो टूट गई हैं, वो बैठ गई है, वो टूट कर गिर चुकी है, अब वो जो है कैदी आज़ाद हो चुके हैं। दौड़ो कि वह टूटी जंजीरें, और दौड़ो तुम अंग्रेज़ों, क्योंकि अब जो हिंदुस्तान के लोगों को तुमने कैदी बना कर रखा था अब वो आज़ाद हो चुके हैं, उनकी जंजीरें जो है वो टूट चुकी हैं। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं और ये लास्ट लाइन था। इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 31 जो है इसका खुलासा कंप्लीट होता है। और फटाफट इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं। ठीक है, बहुत ही मतलब जोश और जुनून से भरा हुआ ये नज़्म था। ठीक है, चलिए अब इसका सवाल स्टार्ट होता है। आप बताएं इसे, यानी कि आप लोगों को बताना है। सबसे पहला सवाल है, shikastezindakakhwab किस की नज़्म है? तो shikastezindakakhwab जो है वो joshmalihabadi की नज़्म है। ये हो गया आंसर। दूसरा सवाल है, जोश का असल नाम क्या है? तो वो जोश का असल नाम है शब्बीर हसन खान। ठीक है, तीसरा सवाल है, ज़िंदानी से क्या मुराद है? ज़िंदानी किसे कहते हैं? तो ज़िंदानी कहते हैं कैद खाने के कैदी को, कैदी को ही बोला जाता है ज़िंदानी, ठीक है। चार नंबर सवाल है, जोश की पांच तसानीफ़ के नाम बताइए। जोश का कोई पांच ठो किताब का नाम, उनका क्रिएशन बता देना है। तो देखिए मैं इतना सारा किताब का नाम लिखी हूँ, इसमें से कोई पांच लिख दीजिएगा, ठीक है। रूह अदब, नक्शो निगाह, शोला शबनम, जुनून, व हिकमत, हर्फ व हिकायत, कोई भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए अगला सवाल है, सवाल नंबर पाँच कि shikastezindakakhwab की ताबीर क्या है। तो shikastezindakakhwab की ताबीर है मुल्क की आज़ादी, ठीक है। जब हमारे हिंदुस्तान को आज़ादी मिलने वाली थी, हमारे मुल्क को जब आज़ादी मिलने वाली थी, तभी तो ये नज़्म लिखा गया था ना, josh malihabadi ने ये नज़्म लिखा था। तो मुल्क की आज़ादी जो है वो ताबीर है इस shikastezindakakhwab चैप्टर का, ठीक है। अब देखिए छः नंबर सवाल है, जोश के हमअसर तीन शुअरा का नाम बताइए और उनके मजमूआ कलाम का नाम भी लिखिए, ठीक है। तो ये जो छः नंबर क्वेश्चन है ना, इसका आंसर आप लोगों के बुक में भी नहीं दिया गया है, ठीक है। तो आप लोग टेंशन नहीं लीजिए, इस क्वेश्चन का आंसर, इस क्वेश्चन को आप लोगों को एग्जाम में पूछेगा भी नहीं, ठीक है। आप लोग इस क्वेश्चन को लेकर टेंशन नहीं लीजिएगा, क्योंकि जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग के बुक में नहीं दिया रहता है उस क्वेश्चन को एग्जाम में पूछा भी नहीं जाता है, ठीक है। तो इसको लेकर आप लोग को टेंशन नहीं लेना है, ये पूछेगा नहीं एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ चैप्टर नंबर 31 जो है वो क्वेश्चन आंसर के साथ कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं समझाई अगर आप लोगों को समझ में आया तो लाइक और शेयर तो बनता है। वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।